Hello guys, welcome back to your YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिव मिश्रा। आपको पता है अब केवल केवल दो महीने का वक्त बचा हुआ है। जरा सोचिए, अगर मैं आपको दूं एक हजार रुपये, कितना दूं? एक हजार रुपये, और मैं आपको बोलूं कि ठीक है इसे आप चौबीस घंटे में खर्च करिए। कितने घंटे में? चौबीस घंटे में खर्च करिए। तो आप क्या करेंगे? आप सोचेंगे अरे यार आराम चौबीस घंटे में खर्च करना है, सोच लेंगे फिर ये सामान्य ले लेंगे। अगर मैं यही आपसे बोलूं कि आप चौबीस घंटे में ना खर्च करके केवल आप उसे एक सेकंड में खर्च करिए, तो आप क्या खर्च कर पाएंगे? एक सेकंड में क्या ही खर्च कर पाएंगे आप? क्या ही खर्च कर पाएंगे? बिल्कुल भी नहीं खर्च कर पाएंगे। खर्च कर पाएंगे क्या? बिल्कुल भी नहीं खर्च कर पाएंगे ना। बिल्कुल उसी तरह आपके पास अब टाइम एकदम खत्म हो चुका है। अगर आपको ये लग रहा है कि भाई साहब ये गुरुदेव आ रहा है, शिवम आ रहा है, कुछ वीडियो बक दे रहा है, तो भाई साहब ये गलत फहमी है आपकी। मैं आपको मोटिवेट कर रहा हूं यार कि भाई साहब अब उठो, अब लग जाओ और लग के पढ़ाई करना शुरू कर दो। क्योंकि जरा सोचिए आज कितनी तारीख है, आज कितनी तारीख है सर? आज हो चुकी है सर जी अक्टूबर का तीसरा सप्ताह लग चुका है। कितना सप्ताह? तीसरा सप्ताह लग चुका है। केवल एक दो सप्ताह और बचे हुए, अक्टूबर खत्म। और वो भी सर अक्टूबर का तीसरा सप्ताह छोड़िए, अभी इसी में दीपावली है। क्या है? दीपावली है सर। हमारा पांच छह दिन का वक्त उस दीपावली में बीत जाएगा। बीत गया मतलब अक्टूबर खत्म हो गया ऐसे ही, है नहीं गुरुदेव? दो तीन छुट्टी आई खत्म हो जाएगी। मतलब अगर हम बात मान के चले आज अगर पंद्रह अक्टूबर भी है, चौदह अक्टूबर भी है, तो भी आपके पास अक्टूबर में कितने दिन का टाइम है? मैक्सिमम फाइव टेन डेज का। तो ये इसको छोड़ दीजिए, अक्टूबर आप जाने दीजिए। अब बात करेंगे केवल दो महीने आपके पास बचा हुआ है। एक सर नवंबर बचा हुआ है, दूसरा क्या सर आप, आपके पास दिसंबर बचा हुआ है। दो महीने आपके बचे हुए हैं, नवंबर और दिसंबर। ये कह सकते हैं आपको भगवान ने गोल्डन अपॉर्चुनिटी दे रखी है, लेकिन तब भी हम नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि हम कसम खा लिए हैं गुरुजी, अगर हमारे माँ बाप बेरोजगार हैं, अगर वो जाके दिहाड़ी मजदूरी कर रहे हैं, तो उनको मैं हमेशा वही करने दूं। वो किसी के यहाँ जाके गाली खा के पैसे कमाए, चाहे जैसे कमाए, हम गुरुदेव उनका उद्धार नहीं करेंगे। और हर माँ बाप का एक सपना होता है कि मेरा बच्चा पढ़ लिख के टॉप करे, नौकरी पाए। आप क्या दे रहे हैं उनको? आप, आप जरा सोचना, आप क्या दे क्या रहे हैं? कुछ भी नहीं दे पा रहे हैं यार, कुछ भी नहीं दे पा रहे हैं। आपके ऊपर उन्होंने अपना सारा जीवन इन्वेस्टमेंट डाल दिया, मतलब जो भी उन्होंने कमाया था पूंजी आपके पीछे लगा दिया, आपके अच्छे स्कूल में एडमिशन करवा दिया, आपको कपड़ा दिला दिए, आपको बैग दिला दिए, आपको कॉपी पेन किताब दिला दी। कम समझ रहे हो क्या? बहुत महंगाई है सर।
पहले पढ़ाई में, आज के पढ़ाई में ज़मीन आसमान का अंतर हो गया है और महँगाई तो चरम सीमा पे है, लेकिन तब भी आपको दिलाते हैं ना सर। उनके पास पहनने के लिए कपड़े हो या ना हो, लेकिन आपको एक अच्छा ड्रेस ज़रूर दिलाएँगे। आपको कॉपी किताब ज़रूर दिलाएँगे, अगर आपकी स्कूल की फ़ीस है तो उसको ज़रूर से ज़रूर पेड करेंगे। तो ज़ाहिर सी बात है सर, उनको आपको कुछ ना कुछ आपको देना पड़ेगा ना। तो कैसे देंगे? बस यही, जो आपके पास वक्त बचा हुआ है, इसी वक्त में सर पढ़ाई करना है, सर झोंक देना है अपने आप को। आपको पता है सर, अगर आपको एक अच्छा शेप देना है ना, साइज़ देना है किसी लोहे को, अगर आप लोहे को ऐसे ही तोड़िए, आप लोहे को ऐसे ही मोड़ना शुरू करिए, कोई हार्ड लोहा लीजिए, मोटा लोहा ले लीजिए, आप मोड़िए, मोड़ पाएँगे? सर नहीं मोड़ पाएँगे, सर बिल्कुल भी नहीं मोड़ पाएँगे। लेकिन आप उसी लोहे को आग पर रख दीजिए, इतना गर्म करिए, इतना गर्म करिए कि एकदम रक्त तत्व, रक्त तत्व का मतलब होता है खून के लाल जैसा दिखाई देने लगे, एकदम लाल हो जाए। आप उसे मोड़िए, आसानी से मोड़ सकते हैं। मतलब वही लोहा जब वो ठंडा था तो हम मोड़ नहीं पाए, उसको किसी आकार में शेप साइज़ नहीं दे पाए, लेकिन सर वही जब गर्म हो गया ना, उसको हम मन चाहे आकृति में सर ढाल दिए। ठीक उसी प्रकार होता है। अगर आपके अंदर सर अगर आज आग है, ये जो दो महीना बचा हुआ है, अगर ये आग जला के अपने आप को एकदम तपा के सर निखार लिए ना, तो सर ये मेरी गारंटी है कि आपको सर पंचानवे लाने से कोई रोक नहीं सकता। मैं तो स्पष्ट तौर पर यार पूरी यूट्यूब पे बोलता हूँ कि भाई साहब पढ़ा रहे हैं, सब पढ़ा रहे हैं, पूरी दुनिया पढ़ा रही है, बिल्कुल उनसे पढ़ो, लेकिन एक बात ध्यान देना, हर कोई इंसान एक चीज़ में परफेक्ट नहीं हो सकता, ठीक है ना? हर एक इंसान एक चीज़ में परफेक्ट नहीं हो सकता। एग्जैक्टली उसी प्रकार जो पढ़ा रहा है, अगर उनसे बोलो कि पेपर तो नहीं भाई, उनके पास वेल एक्सपीरियंस नहीं, बिकॉज़ ऑफ़ कि वो ठीक है, कुछ भी दे दे अलग की बात है, क्योंकि वो पढ़ाने में एक्सपीरियंस है। हमें ठीक है, हम उसमें नहीं है, हमें वो नहीं लगता तो आता है, बट मैंने इंजीनियरिंग किया है, बहुत सारी डिग्री ली है मेरे पास है, बट मैंने सोचा नहीं यार बच्चों को कुछ और देना है, पढ़ा तो पूरी दुनिया रही है। तो सर हम आपको देने के लिए लाए केवल दो चीज़, दो चीज़ में एकदम टारगेटेड और पूरे हम यूट्यूब पे सर दावे के साथ करेंगे, जो यहाँ पे हम पेपर देते हैं नंबर वन क्वालिटी का, first first number one quality का, सेकंड हर एक क्वेश्चन पंचानवे फ़ीसदी क्वेश्चन एकदम फंसाने का एकदम रहता है कि हम पंचानवे फ़ीसदी क्वेश्चन अपने पेपर से लड़ा देंगे। तीसरा पेपर के सोल्यूशन, और चौथा आप जो क्वेश्चन बैंक खरीद के ले ले आए हो ना, जो आते हैं इंपॉर्टेंट पढ़ाते हैं, वो क्या होता है पता है?
जो मैं पेपर देता हूँ आप मिला लीजिए, हर एक क्वेश्चन आपको वहीं से मिल जाएगा। तो ठीक है, सर से लोग पढ़िए, बट सर पेपर के लिए और टॉपिक के लिए आप skmstudy भरोसा करिए, हाथ जोड़ के आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, आपका कभी दिल नहीं तोड़ेंगे सर, प्रॉमिस कर रहे हैं। उन्होंने आपका दिल तोड़ा तोड़ा, लेकिन एसईओ आपका दिल नहीं तोड़ेगा, क्योंकि वो गुरुजी धगा दगाबाज हो सकते हैं, लेकिन हम धोखेबाज नहीं हो सकते। इसका मैं आपसे प्रॉमिस कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो टेंशन ना लीजिए, इसीलिए आपके लिए यहाँ पे सब कुछ मैंने लगवाया यार, इतना इन्वेस्टमेंट किया है, देन आपको बहुत सारा चीज मिलेगा। अब करने के लिए हम आ गए हैं, रेडी हो गए हैं, तो डेली का तीन चार वीडियो तो आना एकदम फिक्स हो जाएगा कि हाँ सर बच्चे पढ़ें या ना पढ़ें, यूट्यूब नोटिफिकेशन भेजें या ना भेजें, आर्ट और साइंस दोनों को हम लेके चलेंगे, बेहतरीन तैयारी करवा देंगे, मैं आपसे प्रॉमिस कर रहा हूँ, आपको बस साथ देना है। तो आज की इस वीडियो हम लोग जानेंगे कि सर दो महीने में हम एक एक सब्जेक्ट करके बात करें, कैसे तैयारी करेंगे। सबसे फर्स्ट वाला आप देखेंगे सर English का। English एक ऐसा सब्जेक्ट होता है जिसमें अक्सर सर दर्द होता है। क्या होता है? सर दर्द होता है। अच्छा कैसे गुरुदेव? गुरुजी आपको नहीं पता कैसे होता है, मैं आपको बता रहा हूँ। English क्या होता है ना गुरुदेव, सबसे पहले हम यूपी बोर्ड के छात्र हैं, छात्राएं हैं, हम आर्ट से हैं, हम साइंस से होकर भी गुरुजी English उंग्लिश नहीं पढ़ते। लेकिन मैं आपसे ये प्रॉमिस कर रहा हूँ, ये सीएम आपसे प्रॉमिस कर रहा है कि आप English में नब्बे में अगर एकदम कमजोर होंगे तब भी आप साठ से सत्तर नंबर आसानी से स्कोर कर डालोगे। अब अपने दिमाग में जो बच्चा देख रहा है इस वीडियो को, अपने दिमाग में आप मेरी छवि बना लीजिए। मैं आपसे हाथ जोड़ के प्रार्थना करता हूं, भैया मेरी छवि बना लीजिए, अब बोर्ड तक आप मेरा साथ दीजिए। मैं प्रॉमिस कर रहा हूं कि हर एक पेपर से आपको क्वेश्चन फंसा देंगे। वो पेपर जो एग्जामिनर चाचा बनाता है, वो पेपर जो आपके बोर्ड में आएगा, वो पेपर जो आप चाहेंगे देने के लिए, वो मैं आपको सारा चीज प्रोवाइड कराऊंगा, टेंशन मत लीजिए। यूट्यूब पर, ठीक है, इसी पर आने वाले कैसे आएंगे, कैसे सॉल्व करना है, how to write, how to write without दिमाग यूजिंग। हाँ मतलब बिना दिमाग का यूज किए कैसे करेंगे, नहीं आ रहा तब कैसे करें, न्यूमेरिकल में फंस गए गुरुदेव, फिर भी नंबर मिलेगा एकदम। तो सर मेरी जिम्मेदारी है ना, सीओ की जिम्मेदारी है। तो हम बात करेंगे English की, तो देखिए English में आप बहुत ज्यादा परेशान मत होइए, मैं जो यहाँ पे बता रहा हूँ बस यही काम करिए, दो महीने में ना एकदम तगड़ी तैयारी हो जाएगी। इसका मैं आपसे वादा कर रहा हूँ, इसका मैं आपसे वादा कर रहा हूँ। देखिएगा, सबसे पहले आपको English में काम करना है, आपको जो अच्छा लग रहा है, जो कुछ भी अच्छा लग रहा है, आप क्या करिए कि एक टाइम टेबल बना लीजिए। जैसे मान लीजिए अगर हम कह रहे हैं कि हमारे पास दो महीने का वक्त है। कितने महीने का वक्त है सर? दो महीने का वक्त है। अगर हम देखेंगे एक महीने में कितने दिन होते हैं? तीस दिन। कितने दिन होते हैं? तीस दिन। और एक महीने में कितने? तीस दिन। तीस दिन इंटू तीस टॉपिक बराबर तीस, यानी कि वन डे वन डे, यानी कि आपको प्रतिदिन प्रतिदिन एक टॉपिक आपको क्या करना है सर? पढ़ना है। और यहाँ पे मैं आपको तीस ही टॉपिक दूँगा। मैं कितने टॉपिक दूँगा? तीस ही टॉपिक दूँगा। मैं ये तीस टॉपिक आपको डेली पढ़ना है। प्रॉमिस कर लीजिए कि सर यहाँ पे जो सर बता रहे हैं तीस टॉपिक, हमें कितना पढ़ना है सर? डेली एक टॉपिक पढ़ना है। डेली एक टॉपिक। तीस दिन में आपके तीस टॉपिक तैयार, मतलब पूरी English खल्लास। तीस दिन में तीस टॉपिक तैयार, मतलब पूरी English खल्लास हो गई सर। एक महीने में यानी कि आपकी English कंप्लीट हो गई। अब बचा हुआ एक महीना है। अच्छा कोई कह रहे हैं गुरुदेव जनवरी आपने ऐड नहीं किया, भैया जनवरी क्यों ऐड करोगे? जनवरी आपकी जाड़े में बीत जाएगी, पंद्रह अगस्त में भी बीत जाएगी, खिचड़ी में बीत जाएगी, हाँ प्रयागराज में तो महाकुंभ में बीत जाएगा, ठीक है, और प्री बोर्ड परीक्षा में बीत जाएगा, प्रैक्टिकल में बीत जाएगा। तो भाई जनवरी को बिल्कुल यहाँ पे कंसीडर ना करो, क्योंकि जनवरी में पढ़ाई होने वाला बिल्कुल भी नहीं है। तो जनवरी को हम यहाँ पे लाके बिल्कुल भी नहीं ऐड करेंगे। समझ में आ रहा है ना? समझ में आ रहा है ना? अब बचा हुआ सर तीन महीने, मतलब ये एक महीने में, एक महीने में तो मैंने पूरी सर पढ़ाई कर ली किसकी? English की। यानी यहाँ पे मैं जो टॉपिक दे रहा हूँ हंड्रेड परसेंट हर एक टॉपिक वहाँ से आवे, आने वाले हैं, वो चाहे आपका आर्टिकल हो, चाहे लेटर हो, या बात करें हम पैसेज की, या फिर बात करें हम लॉन्ग शॉर्ट क्वेश्चन की, या सेंट्रल आइडिया की। ठीक है सर, तो एक महीने में आपने English का पूरा चैप्टर खल्लास कर लिया। अब सर बचा हुआ हमारे पास तीस दिन, ये तीस दिन बचा हुआ है। तो तीस दिन में सर जी हम यहाँ पे कई सेक्शन में डिवाइड करेंगे, हम तीन सेक्शन में। सबसे पहला सेक्शन सर रिवीजन। क्या सर? रिवीजन। सबसे पहला सेक्शन क्या है, किसका रखेंगे सर? रिवीजन का। सर दूसरा सेक्शन किसका रखेंगे सर? पीवाईक्यू का। किसका सर? पीवाईक्यू का। सर किसका रखेंगे? पीवाईक्यू का। और सर जो तीसरा सेक्शन रखेंगे वो रखेंगे गुरुदेव model paper, model paper solve करने का। बस जब आप बेहतर से बेहतर जब आपकी तैयारी हो गई एक महीने के अंदर, तो आप तीन चार पांच दस दिन लगेगा रिवीजन करिए, उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूरे सॉल्व करिए, उसके बाद आप मॉडल पेपर सॉल्व करिए, तब तक जनवरी तक हम तैयार हो जाएँगे प्री बोर्ड देने के लिए, बोर्ड परीक्षा देने के लिए। ये मैं आपसे जो बोल रहा हूँ ना टिप्स भाई सब ले लेना, ज्ञान एकदम तगड़ा वाला है। Revision, PYQ, model paper.
पहले एक महीने में आपको क्या करना है, ये दिए गए तीस टॉपिक आपको रटना है। उसके बाद आपके पास जो एक महीने तीस दिन टाइम बच रहा है उसमें रिवीजन, पीवाईक्यू और मॉडल पेपर। अभी आपके ऊपर है कि आप इसको कैसे सेट करके कर रहे हैं, लेकिन एक महीने केवल यही तीनों चीज करना है English में, और आपको कुछ भी नहीं करना। आँख बंद करके बस यही करिएगा और आँख बंद करके एक महीने आप केवल तीस टॉपिक को यहाँ पे दिए गए, बताए गए टॉपिकों को रटना है। उसके बाद देखिएगा सर, हर एक क्वेश्चन अगर आप ना सॉल्व किए तो सर हम नाम बदल देंगे, ठीक है ना। अब सर कुछ हम English के टिप्स देख लेते हैं। देखिएगा, जैसे मान लीजिए अंग्रेजी होता है, आप अंग्रेजी है, मैंने यहाँ पे तीस टॉपिक लिखवा दिया, अब पता लगा आप बीच वाला पढ़ना शुरू कर दिए। ऐसे मत करिएगा सर, ऐसे मत करिएगा। जैसे मैं बता रहा हूं शुरू से लास्ट तक जाइएगा, शुरू से लास्ट तक जाना है। और ये कितने दिन फॉलो करना है सर? तीस। कसम खा लेना है कि एक दिन में एक टॉपिक तो पढ़ना ही पढ़ना है, एक दिन में एक टॉपिक तो पढ़ना ही पढ़ना है। तीस दिन सर ये अपनी आदत मिलाइए, एक घंटे दीजिए, पूरे English ना तैयार हो गई ना तो कसम है सर, कसम है सर उनकी। फिर उसके बाद आपके पास अगर टाइम है तो आप ग्रामर के फॉर्मूले याद करिए, क्योंकि ये जो सर ग्रामर का फॉर्मूला होता है, इसके लिए ग्रामर जो आपको सॉल्व करने का तरीका है, इसके लिए कोई ट्रिक और टिप्स अप्रोच नहीं है। ये अंग्रेजी की सर जान होती है। कहते हैं ना कि हमारा शरीर है तो हमारे शरीर में जब तक हमारा जीव है, अंदर होता है ना एक जान जिसको बोलते हैं, हाँ, करेजा एकदम, तो सर वही होता है जिसकी वजह से हम जिंदा हैं। अगर वही निकाल दिया जाए, हाँ, क्या आप जीवित रह पाएंगे? बिल्कुल भी नहीं रह पाएंगे। एग्जैक्टली उसी तरह English की अगर जान बोले तो ना, ये English का ग्रामर ही है। तो ग्रामर के लिए कोई टिप्स और ट्रिक्स यहाँ पे नहीं है, इसको आपको खुद से प्रिपेयर प्रिपरेशन करना पड़ेगा और चीजों को याद करनी पड़ेगी। तो आप फॉर्मूले याद करो। उसके बाद जो है मैं तीस टॉपिक बता रहा हूं सर, जो यहाँ पे मैं आपको तीस टॉपिक बता रहा हूं, इसके बाद आपको उसको क्या करना है, पूरा का पूरा आपको रेडी करना है सर, तीस टॉपिक। फिर आपको डेली एक घंटे टाइम देना है। क्या देना है? एक घंटे। उसके बाद chapter wise long and short question को आप पढ़ लीजिए और आपका देखिएगा English में आप वेल एक्सपीरियंस हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे सर? वेल एक्सपीरियंस हो जाएंगे। चलिए सर, ये यहाँ पे देखेंगे सबसे पहला आपका आएगा सर सेक्शन ए, वो क्या आएगा सर? रीडिंग आएगा, जो कि पंद्रह नंबर का आने वाला है। क्या आएगा सर? सेक्शन ए रीडिंग पंद्रह नंबर का आएगा। आप कहेंगे कि गुरुजी ये जो पैसेज है ये हम कैसे करेंगे, हम कौन सा चैप्टर ऐसा याद कर लें, हम कौन सा पैसेज रट लें। हम कहेंगे आप इसको पढ़ो ही मत, आप रटो ही मत, मैं आपको बिना पढ़े सर, बिना पढ़े, बिना दिमाग लगाए, बिना दिमाग लगाए आपको इसमें टेन मार्क्स दिला सकते हैं सर। इतनी हम अपने अंदर कैपेसिटी रखते हैं सर, टेन मार्क्स दिला सकते हैं। और थोड़ा आप दिमाग लगा दिए तो ये भी आपको पाँच नंबर मिल जाएगा, मतलब टोटल आपको पंद्रह नंबर यहाँ पे फिक्स हो जाएगा। तो इसके लिए ना कोई पैसेज पढ़ना है, ना आपको कहीं से कुछ रटना है, ना पीवाईक्यू देखना है। सर तो हम करेंगे क्या? वो जो मैं आपको पेपर लाऊँगा ना उसको देख लीजिएगा, काम खत्म, आपका सेक्शन ए पैसेज आपका हो जाएगा, ठीक है। तो आपको बिल्कुल चिंता नहीं करना है। अच्छा इसमें सर रहेगा क्या? इसमें एक लॉन्ग पैसेज रहेगा जो कि पंद्रह नंबर का रहेगा। इसमें दो प्रकार से क्वेश्चन रहेंगे, चार तो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन रहेगा तीन नंबर का, तीन नंबर का यानी चार तीन बारह नंबर, और थ्री वोकैबुलरी टाइप क्वेश्चन रहेगा एक नंबर का, यानी तीन नंबर ये हो गया, बारह नंबर ये हो गया, तीन दो बारह तीन पंद्रह नंबर। अच्छा गुरु जी ये कैसे क्वेश्चन रहेंगे? तो इसमें दे देगा सिनोनिम्स, एंटोनिम्स दे देगा सेल्फिश का। चलिए बताइए इसमें पैसेज में सेल्फिश का अपोजिट क्या हो जाएगा, सेल्फिश का सेल्फलेस हो जाएगा। तो इस प्रकार से प्रश्न देगा वो, और कुछ नहीं करेगा, ये कर लेंगे। उसके बाद section B writing, sir section B writing जो है सर जी ये बीस नंबर का पेपर में आता है। इसमें दो होते हैं, एक लेटर होता है, क्या होता है, आर्टिकल होता है। तो यहाँ पे जितने भी मैं आपको बता रहा हूँ क्या सर जी, आर्टिकल टेन मार्क्स का आएगा पेपर में, ये सभी आर्टिकल आप क्या करिए सर, पढ़ लीजिए, तैयार कर लीजिए। उसके बाद देखिए सर, एक भी आपका नंबर सर माइनस होने वाला नहीं। कौन कौन सा सर आर्टिकल आप पढ़ेंगे? फेस्टिवल पर आर्टिकल पढ़ेंगे, इंडिया एंड एग्रीकल्चरल कंट्री पर पढ़ेंगे, ठीक है ना, और किस पे पढ़ेंगे sir ji? The state of education today, problems of pollution, उसके बाद सर किस पे पढ़ेंगे? Importance of sports and game, उसके बाद हेल्थ इज वेल्थ, फिर sir ji importance of democratic value, उसके बाद डॉरी सिस्टम, उसके बाद योर विजन इन लाइफ। ये ऐसे आर्टिकल हैं जो बार बार पेपर में सर रिपीट हो रहे हैं। तो जो सर बार बार पेपर रिपीट हो रहे हैं तो उस आर्टिकल को सर पढ़िए। तो ये आप आर्टिकल नोट कर लीजिएगा, ठीक है ना, या फिर मैं आपको टेलीग्राम चैनल skmstudy पर शेयर कर दूँगा, तो SKMstudy टेलीग्राम से जाकर इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। उसके बाद सर लेटर।
सर लेटर में कौन कौन सा आपको पढ़ना है सर? दस नंबर का आएगा, इसमें आपको एडिटर और कंप्लेन लेटर आते हैं, दो ही लेटर। एक एडिटर पर आएगा, एडिटर मतलब संपादक पर, जैसे कि आप किसी न्यूज़पेपर के एडिटर पर एक लेटर लिखिए और यहाँ पे कंप्लेंट पर आएगा। तो इस पे जो जो आ सकता है संभावित है वो सब मैंने दिया है। Write a letter to the editor of a newspaper about frequent breakdown of electricity in your locality. मान लीजिए इलेक्ट्रिसिटी नहीं है तो वाटर सप्लाई दे देगा, यही हटा के क्या दे देगा आपको, वाटर सप्लाई दे देगा। तो कुछ भी दे दिया जो आप इलेक्ट्रिसिटी है वहाँ पे आप वाटर सप्लाई कर लीजिए। फिर write a letter to the principal of your college, you full fees concession. Write a letter to the editor of a national daily showing your concern over high rise in water tax. लीजिए वही है, थोड़ा बदलाव है बस। उसके बाद आपके पेपर में दे सकता है। Write a letter to the principal of your college for a free studentship to enable you to study further. बस यही पाँच छह कर लेंगे, इसी पे आपके सारे लेटर हो जाएँगे। आपको अलग से बहुत ज्यादा मेहनत करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। उसके बाद section C grammar and translation. देखिए ग्रामर एंड ट्रांसलेशन में यहाँ पे आपको टॉपिक वाइज जो भी दिए हैं आप इनको क्या करिए, एक एक करके आप याद कर लीजिए, ठीक है। इसमें हम ये नहीं कह सकते कि यही दस तो आप एंटोनिम्स तैयार कर लीजिए, यही दस तो सिनोनिम्स तैयार कर लीजिए। क्यों? क्योंकि ढेर सारे हैं, जो तीन सौ हैं, कोई भी क्वेश्चन दे सकता है वहाँ। तो देन आपको ये पूरा एक दो बार आप रिवीजन करेंगे, तीस दिन फॉलो करेंगे ना, तो आपका तैयार हो जाएगा। एक दिन आप इसको पूरा तैयार करिए, एक दिन सिंथेटिक, एक दिन ट्रांसफॉर्मेशन, एक दिन सिंटैक्स, एक, एक दिन एडम्स फ्रेसेस, एक दिन सिनोनिम्स, एक दिन एंटोनिम्स, एक दिन वर्ड वर्ड सब्स्टिट्यूशन, एक दिन होमोफोन्स। तो इस प्रकार जब डे बाय डे करेंगे ना, कुछ ऑटोमेटिक आपको आना लगे, इसकी चिंता मत करिएगा। फिर सर सेक्शन डी आपका आता है प्रोज। क्या सर ये आता है? प्रोज। तो प्रोज जो आता है सर पंद्रह नंबर का आता है। कैसे आता है पंद्रह नंबर का, देखिएगा। यहाँ पे two short answer type question आते हैं, वन लॉन्ग आता है। जो दो सौ शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन होते हैं आठ नंबर के होते हैं, और जो लॉन्ग वाला होता है सात नंबर का। तो सर अगर हमें प्रोज में पंद्रह नंबर चाहिए तो हम क्या करेंगे? कुछ मत करना, केवल यही चैप्टर पढ़ लेना। तीन ठो कौन कौन से? The last lesson, last spring and deep water, यही तीन पढ़ना, आपकी ये पूरा का पूरा प्रोज का पंद्रह नंबर आपको मिल जाएगा। ये सर जी मेरी गारंटी है, ये सर मेरी गारंटी है, पूरा का पूरा पंद्रह नंबर आपको मिल जाएगा। वहीं सर पोएट्री की बात करें तो पोएट्री में देखेंगे तो इसमें दो आएँगे प्रश्न दस नंबर का। कौन कौन सा?
तो एक यहाँ पे आने वाला है पोएट्री एक्सट्रैक्ट या स्टेंजा आएगा छह नंबर का, और एक आएगा सेंट्रल आइडिया किन नंबर का? चार नंबर का। तो इसमें केवल आपको तीन पढ़ना है। My mother at sixty six, keeping quiet, a thing of beauty. यही आप तीन पढ़ लीजिए, एक्सट्रैक्ट भी हो जाएगा और सेंट्रल आइडिया भी हो जाएगा। ये दोनों आपका यहीं से हो जाएगा। आपको अलग से कुछ भी पढ़ने की, कुछ भी याद करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये मैं आपसे वादा कर रहा हूँ, आपसे मैं वादा कर रहा हूँ सर। फिर लास्ट आता है आपका सप्लीमेंट्री रीडर्स। तो सप्लीमेंट्री रीडर्स भी सर जी ये आएगा पंद्रह नंबर का, फिफ्टीन मार्क्स का पेपर में आएगा सर। इसमें क्या क्या पढ़ना है? इसमें केवल आपको ये तीन चैप्टर पढ़ना है, चार chapter, the third level, the tiger king, journey to the end of the earth and the enemy. बस यही आपको चार चैप्टर आपको पढ़ के जाना है। आपका हर एक क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। ये सर सीएम की गारंटी, मेरी गारंटी है सर, हर एक क्वेश्चन हो जाएगा। तो आने वाला जो दो महीने का वक्त है सर, आप अपने आप को झोंक दीजिए सर, यही टॉपिक तैयार करने में झोंक दीजिए। उसके बाद देखिए हर एक नंबर आपको ना मिलाना सर बताइएगा, सौ में सौ English में सर मिलेगा। और दो महीने में सर इसी प्रकार से आप तैयारी करिए जो मैं यहाँ पे टिप्स आपको दिया हूँ, जो मैंने आपको ज्ञान दिया है यहाँ पे। और अब आपको डेली बेसिस पे ढेर सारी वीडियोस मिलेगी। सो चैनल से प्लीज जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट video में दोस्तों। Thank you, जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।